सुप्रभात बच्चों, आज हम पाठ दो, काकी, जिसके लेखक सिया रामशरण गुप्त जी हैं, के द्वारा लिखी कहानी को पढ़ने जा रहे हैं। यह कहानी बहुत ही मार्मिक है। एक बेटा अपनी माँ के अचानक मृत्यु हो जाने पर किस तरह दुखी है, विलाप कर रहा है, उसके बारे में यह कहानी लिखी गई है। बच्चों, हम कहानी पढ़ते हैं। उस दिन बड़े सवेरे श्यामू की नींद खुली तो उसने देखा घर भर में कोहराम मचा हुआ है। उसकी माँ नीचे से ऊपर तक एक कपड़ा ओढ़े हुए कंबल पर भूमि शयन कर रही है और घर के सब लोग उसे घेर कर बड़े करुण स्वर में विलाप कर रहे हैं। लोग जब उसकी माँ को शमशान ले जाने के लिए उठाने लगे तब श्यामू ने बड़ा उपद्रव मचाया। लोगों के हाथ से छूटकर वह माँ के ऊपर जा गिरा। बोला, काकी सो रही है, इसे इस तरह उठाकर कहाँ ले जा रहे हो? मैं इसे न ले जाने दूँगा। लोगों ने बड़ी कठिनाई से उसे हटाया। काकी के अग्नि संस्कार में भी वह न जा सका। एक दासी राम राम करके उसे घर पर ही संभाले रही। यद्यपि बुद्धिमान जनों, गुरुजनों ने उसे विश्वास दिलाया कि उसकी काकी उसके मामा के यहाँ गई है, परंतु यह बात उससे छिपी न रह सकी कि काकी और कहीं नहीं ऊपर राम के यहाँ गई है। काकी के लिए कई दिन लगातार रोते रोते उसका रुदन तो धीरे धीरे शांत हो गया, परंतु शोक शांत न हो सका। वह प्रायः अकेला बैठा बैठा शून्य मन से आकाश की ओर ताका करता। एक दिन उसने ऊपर एक पतंग उड़ती देखी। न जाने क्या सोचकर उसका हृदय एकदम खिल उठा। पिता के पास जाकर बोला, काका मुझे एक पतंग मंगा दो, अभी मंगा दो। पत्नी की मृत्यु के बाद विशेश्वर बहुत अनमने से रहते थे। अच्छा मंगा दूंगा, कहकर वे उदास भाव से कहीं चले गए। बच्चों, पाठ में आए हुए कठिन शब्दों का हम अर्थ भी जान लेते हैं। कुहराम माने अत्यधिक रोना, भूमि शयन जमीन पर सोना, करुण माने दुखी होना, विलाप करना असहनीय दुख से रोना, उपद्रव माने बहुत परेशान करना, शून्य मन से शांत भाव से, ताका एक टक देखना, ताका माने एक टक देखना। बच्चों, अब हम इस पाठ का अर्थ लिखना आपको बताते हैं, संदर्भ कैसे लिखते हैं और प्रसंग कैसे लिखते हैं। तो हमने पाठ के शुरू की कुछ पंक्तियाँ ली हैं, तो उसका हम आपको संदर्भ लिखना बताते हैं। संदर्भ, प्रस्तुत गद्यखंड हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी मंजरी के काकी नामक पाठ से लिया गया है और इन, इसके लेखक हैं सिया रामशरण गुप्त। अब प्रसंग कैसे लिखते हैं? तो पाठ में, कहानी में जो विषय दिया गया है उसके ऊपर हम थोड़ा लिखते हैं। इसमें प्रसंग में प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक ने माँ की मृत्यु के उपरांत इस अबोध बालक श्यामू के हृदय की पीड़ा को व्यक्त किया है। अब इन लाइनों का अर्थ क्या है, इसके, इसको हम आपको बताते हैं। बड़े सवेरे ही श्यामू की जैसे ही आँख खुली, उसने देखा कि उसके घर में चारों ओर सभी लोग अत्यधिक रो रहे हैं, चीत्कार कर रहे हैं और उसकी माँ पता नहीं क्यों एक कपड़ा ओढ़े जमीन पर सो रही है। घर के सभी लोग बहुत दुखी होकर के रो रहे हैं। जब सभी लोग उसकी माँ को शमशान घाट लिए जा रहे हैं, तब श्यामू ने अत्यधिक परेशान किया, क्योंकि वह बहुत ही दुखी था। वह अपनी माँ से अत्यधिक प्यार करता था। वह बार बार अपनी माँ के पास जाकर कहता कि मेरी माँ सो रही है, इसे कहीं मत ले जाओ, मैं इसे नहीं ले जाने दूँगा। इस प्रकार बच्चों, जब हम अर्थ लिखते हैं तो कठिन शब्दों का अर्थ भी लिखते हैं और इस प्रकार अर्थ लिखने का सभी बच्चों प्रयास करना। बच्चों, अभ्यास कार्य में हमने आपको कुछ काम दिया है जिसमें उपर्युक्त पंक्तियों में भूमि शयन जैसे योजक चिन्ह लगे शब्दों को खोजकर आपको अपनी कॉपी में लिखना है। जैसे भूमि शयन शब्द लिखा है, उसी प्रकार आपके जो हमने पैराग्राफ पढ़ा दिया है उसमें कुछ शब्द आए हुए हैं जिनको ढूंढकर आपको अपनी कॉपी में लिखना है। और दूसरा प्रश्न दिया है, कुहराम मचाना, हृदय खिलना आदि मुहावरों का आपको अर्थ लिखना है, फिर अपने वाक्यों में प्रयोग करना है। अब बच्चों, पाठ एक में जो प्रश्न दिए गए थे उनके उत्तर हम आपको इस भाग में दे रहे हैं। कविता में कवि ने भारत के कल्याण हेतु वरदान मांगा है। ज्ञान की ज्योति जलाने के लिए माँ सरस्वती से प्रार्थना की गई है और समास कुल छह प्रकार के होते हैं। इस प्रकार बच्चों, आज आपको इस भाग में इतना ही पढ़ाएंगे।